Hi hello everyone, I am Vishal Joshi, आपका प्यारा VJ Sir. और जैसा कि अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ चुकी है और हमें अब जो डर है या टेंशन है वो इस चीज़ की नहीं है कि JEE मेंस कब होगा। अब शायद काफ़ी हद तक हम लोग सिक्योर हो चुके हैं, काफ़ी हद तक हमारी माइंड के अंदर <clears throat> thoughts आ चुकी हैं कि अब कब हो सकता है। लेकिन एक और टेंशन है जो अभी बच्चों में चल रही है और उसके लिए काफ़ी मैसेजेस आ रहे थे। वो मैसेजेस जो आ रहे थे उसमें भी हमारी एक आदत सी हो गई है, एक टेंशन जाती नहीं तो दूसरी ले लेते हैं। ये एग्री करते हो तो ये मैसेज में लिखना कमेंट बॉक्स में कि एक टेंशन गई नहीं तो उससे रिलैक्स होना चाहिए था, लेकिन हमने क्या करा, दूसरी एक टेंशन और स्टार्ट कर दी है। वो टेंशन आपके सामने है, 95% कैसे लाएं बोर्ड में। और कई बच्चे तो 95 छोड़ो, ये सोच रहे 75% ही आ जाए तो बहुत है सर, एग्रीड और नॉट। तो कई बच्चे ये सोच रहे हैं कि 75% ही आ जाए सर ये बहुत है। तो 75% भी लाना है और 95% तक भी जाना है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बोल रहा हूँ मैं, 75% तो लाना ही पड़ेगा क्योंकि क्राइटेरिया तो आ गया ये, है ना। हाँ, आपको नहीं पता तो मैं बता दूं, 75% क्राइटेरिया है अभी इस साल। जी हाँ दोस्तों, जो आप, आप ट्वेल्थ बोर्ड देंगे उसमें तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए क्या कि आपको बोर्ड के अंदर 75% लाना है। और बोर्ड के लिए 75% अब कैसे लाएं, तो बोर्ड के लिए 75% लाने के लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी JEE को साथ लेते हुए। अब दिक्कत ये नहीं है कि 75% ला सकते हैं कि नहीं ला सकते, दिक्कत ये है कि JEE को साथ में लेके बोर्ड को कैसे कवर कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमें समझने की बात है वो ये है कि बोर्ड के साथ JEE को कैसे लेके चलें। तो भैया एक सिंपल तरीका है तो ये है कि आप इस चैनल को Subscribe कर लो, लाइक कर लो, शेयर कर लो, अपने दोस्तों तक पहुंचा दो, क्योंकि ये चैनल आपको बोर्ड के साथ JEE की प्रिपरेशन कराएगा केमिस्ट्री के अंदर, तो ये तो क्लियर है। दूसरा आपको रोड मैप हम बताने वाले हैं वो ये है कि 95 परसेंटाइल कैसे ला सकते हैं दिसंबर से फरवरी के बीच में। यहाँ पर ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर कोई ऐसी दवाई नहीं दे रहे कि आज के लेक्चर में आपको मिल जाए, ये बात आप समझ रहे हैं ना, क्योंकि कई बच्चे बहुत एक्सपेक्टेशन से देखते हैं कि इसी वीडियो में 95% लाने का तरीका बता देंगे। नहीं, ये दो महीने का रोड मैप होना है, दो महीने की स्ट्रेटजी है, टू मंथ स्ट्रेटजी है। क्योंकि बोर्ड कोई ऐसा नहीं है कि हलवा है <laughs> गाजर का हलवा, ओ अरे वाह ये फिजिक्स बादाम जैसी दिख रही है, ओह केमिस्ट्री काजू जैसी दिख रही है, अरे वाह ये मैथ्स तो बिल्कुल दाख जैसी, खा जाओ इसको और बोर्ड खा गए। ऐसा कुछ नहीं होता है। This is not a halwa, this is the proper strategy चाहिए और एक दिन की स्ट्रेटजी से कुछ नहीं होगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, जितने बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, one day strategy is not applicable on board. इसके लिए पेशेंस चाहिए। बोर्ड के लिए सबसे अच्छी बात है कि टेंशन से कुछ नहीं होता, किससे होता है? पेशेंस से। और पेशेंस आपको अब रखना पड़ेगा अपना दिसंबर से फरवरी तक। प्रॉब्लम बस एक ही है कि स्ट्रेटजी जो हो वो ऐसी हो जिससे मेरा मेंस भी अफेक्ट नहीं हो और मेरा बोलो हम्म आईआईटी भी अफेक्टेड नहीं हो। तो उसके लिए मैं बताने वाला हूं, देखो अब आपको हम्म देखो सबसे पहला हमारा JEE मेन और बोर्ड, हमारी जो स्ट्रेस लेवल है वो किस पर है? हम्म टाइप, टाइप की अगर हम बात कर रहे हैं तो हमारे पास जो टाइप है वो क्या है? अरे यार एक तो बता, तुम्हारी ही क्लास में ही काहे परेशान करता हो। हम्म टाइप दो है, एक हमारा JEE मेंस है, क्योंकि फरवरी तक अगर हम बात कर रहे हैं तो हमारे पास JEE मेंस भी होना चाहिए, रोड मैप बता रहा हूँ, और एक हमारे पास जो है वो बोर्ड होना चाहिए। तो हमें जो JEE मेंस की बात कर रहे हैं और बोर्ड की बात कर रहे हैं उसके भी दो हिस्से हैं, वन मंथ है ना और टू मंथ, सेकेंड मंथ, हाँ है ना, वन मंथ और सेकेंड मंथ। क्लियर है दोस्तों? तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो बात करने पर एक चीज़ हमें समझ में आती है कि सर वन मंथ और second month, one month second month दोनों का अगर हम JEE मेंस करें तो आपको ये अलग अलग दिख रहा है ना, बस यहीं पर आप गलत कर रहे हैं। अगर आपको ये दोनों अलग अलग दिख रहे हैं दैट मीन्स आपका फोकस गलत है। ये ऐसे समझने की जरूरत पड़ेगी आपको कि जब आप किसी एक चीज को देखते हैं तो दोनों आंखों से वही चीज दिखाई देती है, ऐसा नहीं होता कि एक आंख से अलग दिख रहा है और दूसरी आंख से अलग दिख रहा है। तो जिन बच्चों को बोर्ड और JEE मेंस अलग अलग दिखाई दे रही है उनके लिए मैं आपको समझा दूं कि ये एक ही है, ये मैंने आज एक कर दिया। किसके लिए? फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के लिए। अगर कोई नीट का बच्चा देख रहा है तो बायो के लिए, ठीक है। यहां पर अगर आप देखो तो इसके लिए आपको एक ही दिखना चाहिए। तो बोर्ड अगर देखने की आदत डालनी है तो आप दो टॉपिक्स के लिए ही अलग से देखो, वो होगा आपका या तो इंग्लिश और एक आपने जो भी सब्जेक्ट लिया होगा, सेकंड आपका अदर। अदर मतलब जो आपने लिया है, जैसे किसी ने कंप्यूटर साइंस लिया हुआ है, किसी ने फिजिकल एजुकेशन लिया हुआ है, किसी ने कुछ और लिया हुआ है, तो ये दूसरा सब्जेक्ट। तो जो बोर्ड का स्ट्रेस ले रहे हो आप, टेंशन ले रहे हो आप, आपको एंजाइटी हो रही है, परेशानी हो रही है, वो आपको ये इंग्लिश की और वो जो दूसरा आपका सब्जेक्ट है अदर, उसकी लेनी है। पहले अपना माइंड सेट क्लियर करो। जिन भी बच्चों को एकदम पजल्ड हो गए हैं, परेशान हो गए, स्ट्रेस लेवल हो, मतलब फुल हो गए, स्ट्रेसफुल हो गए हैं, आपका लेवल अपना इंप्रूव नहीं कर पा रहे हैं, एकदम एकदम डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं कि यार कैसे, how to manage, सबसे बड़ा स्ट्रेस यही है, how to manage. तो यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ क्या कि आपको ये दो सब्जेक्ट की तैयारी करनी चाहिए। तो इसके लिए एक स्लॉट फिक्स करो सबसे पहले। तो रोड मैप के अंदर हमने पहला रोड मैप क्या बनाया, फर्स्ट स्टेप जो है हमारा वो आएगा एक स्लॉट, और वो स्लॉट होगा इंग्लिश और अदर सब्जेक्ट का, वो आप फिक्स कर लो।
आई होप आपके पास दो घंटे आपको रखने हैं डेली के अलग से। ये स्लॉट ऐसा हो जिसे छेड़ना नहीं है JEE मेंस के लिए, चाहे आईआईटी के लिए, चाहे किसी के लिए भी, इसको मत स्लॉट करो। अब ये कब से शुरू करें सर आप ये बताओ। तो कुछ बच्चे मुझसे पूछते हैं तो मैं उनको कहता हूँ भाई देख, सबसे पहले आप ये देखो कि आपका JEE मेंस का कितना पार्ट कंप्लीट हो गया। आप समझ रहे हो बात को? आपको ही देखना है कि आपका कितना पार्ट कंप्लीट हो गया। अगर आपका बहुत सारा पार्ट JEE मेंस का कंप्लीट हो चुका है और आपको लगता है कि यार ये इंग्लिश और जो दूसरा कंप्यूटर साइंस वगैरह ये सब मुझे तो बिल्कुल भी नहीं आते, ब्लैंक हूँ मैं, तो अभी से तैयार करो। आपको लगता है नहीं सर मेरा JEE मेंस का पाँच दिन में अच्छा हो जाएगा थोड़ा और, तो आफ्टर फाइव डेज कर लो, बट ज़्यादा डिले नहीं करना, क्योंकि यहाँ जो स्ट्रेस आएगा ना वो JEE मेन में कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। रीज़न बीइंग कि अगर बोर्ड खराब हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकली हमारी जो एक एनर्जी होती है वो कम हो जाती है कि यार एक एग्जाम खराब हो गया दूसरा भी खराब ना हो जाए। तो यहाँ पर ये तय करना जरूरी है कि आपको बोर्ड की स्ट्रेस लेवल को हटाते हुए आपको JEE मेंस देना है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, देखो पहला स्ट्रेस कंप्लीट करने के लिए दो घंटे अलग से निकाल दो। अब ये डिपेंड दो घंटे करता है कि किसी बच्चे का मान लो इंग्लिश अच्छा है तो उसको डेढ़ घंटा चाहिए, तो ये आप अपने हिसाब से लिखना। ये मैंने टेंटेटिव अपने लिए अपने हिसाब से लिखा है। मान लो यार आपका अच्छा है इंग्लिश तो आपको एक घंटा चाहिए तो आप एक घंटा दो, बाकी JEE मेंस में दो। आपको लगता है नहीं सर कंप्यूटर साइंस बहुत मुश्किल है, मुझे इसके लिए एक अलग से ट्यूशन लगानी पड़ रही है, ऑब्वियसली बात है कई बच्चों को ट्यूशन लगानी पड़ेगी। फिजिकल एजुकेशन सर बिल्कुल अलग है। फिजिकल एजुकेशन का मैं एक आपको बता दूं, अगर आप ट्यूशन भी लगाओगे तो पंद्रह दिन में कंप्लीट हो जाता है। हाँ बिल्कुल बहुत अच्छे से हो जाता है, स्ट्रेस लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। वो पढ़ाएंगे आपको सर और अच्छे से याद करा देंगे और नोट्स बना लेना, उसके याद करके चले जाना। तो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन बोल रहा हूँ, वैसे बच्चे मुझे सात दिन में बता देते कि हो गया। इसी तरह से आपको पंद्रह दिन कंप्यूटर साइंस की ट्यूशन लगानी पड़ेगी, तो फिफ्टीन डेज में आप कंप्लीट। तो अगर आपका JEE मेंस का सिलेबस कम खत्म हो चुका है तो आप अपने कंप्यूटर साइंस की लगा लो, अपना जो है वो इंग्लिश की लगा लो, या आपका जो सब्जेक्ट है फिजिकल एजुकेशन उसकी लगा लो। तो ये पोर्शन कंप्लीट करके बैठ जाओ अभी फटाफट से, लेकिन अफेक्टेड नहीं होना चाहिए आपका आईआईटी। कैसे? अगर आपको लगता है कि नहीं सर मेरी तो चार चार पाँच पाँच क्लास चल रही है अपने कोचिंग के अंदर, सर मेरा तो कोर्स ही खत्म नहीं हुआ, तो पहले फर्स्ट प्रायोरिटी कोर्स खत्म करने को देना। हाँ अगर कोर्स खत्म नहीं हुआ JEE का तो अभी करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको लगे कि साहब समझ गए ना आप, तो कोर्स हो या नहीं हो मेरे से तो वैसे भी नहीं हो रहा, तो भाई पहले ये कर लेना, लेकिन क्लास छोड़ के टाइम टेबल मत लगाना, ठीक है। क्लास जो आपकी कोचिंग में चल रही है जैसी वैसी ही चलाते रहना, उसको मत छेड़ना। उसके अलावा जो टाइम बचे वो आप अपनी कोचिंग के लिए बात करना, फिजिकल एजुकेशन और इंग्लिश की, या जो आपके है कंप्यूटर साइंस की, अलग टाइमिंग है ना। अब आपका जो सफ़र करेगा वो कौन सा पार्ट करेगा, वो होमवर्क का पार्ट करेगा कि सर होमवर्क नहीं कर पाएंगे फिर, बिल्कुल सही, कोई टेंशन नहीं, अभी होमवर्क की टेंशन मत लो। यहाँ मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि हमें अपना लेवल डिसाइड करके चलना है। देखो आप क्या करते हो ना, हर चीज को पाना चाहते हो इसलिए कुछ नहीं मिल पाता।
तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं ये कहना चाहता हूँ, स्टूडेंट इस तरह से बिहेव करे जो से, जिससे कि उसको पता हो कि मेरा पोटेंशियल क्या है। आप समझ रहे हो, अपने पोटेंशियल के हिसाब से बिहेव करो ताकि आपको अपनी पोटेंशियल के हिसाब से रैंक आ जाए। प्रॉब्लम यहाँ क्या होती है कि हम अपने पोटेंशियल से काम नहीं कर पा रहे हैं, हम गलत पोटेंशियल से करते हैं। हम ये सोचते हैं कि हमें सब मिल जाए। अब जैसे मैंने बताया कि ट्यूशन लगा लेना, तो आधे बच्चे अभी इस वीडियो के अंदर ही टेंशन में आ जाएंगे, बोलेंगे सर फिर हम अपना होमवर्क कैसे करेंगे। जिन बच्चों से मैं पूछता हूँ भाई होमवर्क कर रहे हो, तो बोला सर होमवर्क ही नहीं हो पाता पूरा। फिर पूछता हूँ किसी से तो वो बोलते हैं सर होमवर्क तो हो जाता है लेकिन नंबर नहीं आते। तो आपने अपना एक एक स्टेप बना ही रखा है पूरा ही। तो आप अपने लेवल से चलो कि भाई देख होमवर्क को अपन सेकंड प्रायोरिटी दे देंगे, पहले ये कर लें। अगर हमारा बोर्ड के अंदर हमारी हालत पतली है तो, अगर हमें लगता है कि हम बोर्ड के अंदर नहीं कर पा रहे हैं तो, तो अलग अलग कैटेगरी बनेगी नहीं बनेगी। किसी की कैटेगरी बनेगी कि वो अभी नहीं करके दिसंबर में जब उसका कोर्स होगा तब स्टार्ट करेगा। किसी की कैटेगरी ये बन रही है कि यार मैं अभी से स्टार्ट कर लेता हूँ क्योंकि मेरा कोर्स तो हो चुका कोचिंग में। किसी की कैटेगरी ये बन रही है कि यार थोड़ा सा होमवर्क बचा हुआ है, पहले मैं होमवर्क कंप्लीट कर लूँ फिर करूँगा। किसी की कैटेगरी करेगी भैया मेरे से तो कुछ नहीं हो रहा, मैं तो पहले जाके ये कर लेता हूँ। तो आप चार कैटेगरी वाइज अपन ने बात करी, तो आपको चारों को अपने हिसाब से बिहेव करना है। इस वीडियो से आपको कस्टमाइज प्लान बनाना है अपना खुद का कि मैं कैसे अच्छा कर पाऊंगा। अब समझ ही नहीं रहे बात को। तो आपने ये स्लॉट बना दिया एक अपना इंग्लिश और इसका जो दो घंटे का देना, ये दो घंटे फिक्स नहीं है, ये डेढ़ दो एक घंटा डेढ़ घंटा कुछ भी हो सकता है। अब बात करते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और बायो की। अगर नीट वाले बच्चे भी अगर देख रहे हैं तो यहाँ पर एनसीईआरटी, जी हाँ दोस्तों मैं आपको यहाँ पर कराने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, आपका अपना VJ Sir इस चैनल पर एनसीईआरटी आपको कराएंगे लाइन बाय लाइन। तो एनसीईआरटी की टेंशन खत्म होगी, केमिस्ट्री की तो फिजिक्स और मैथ्स में एनसीईआरटी एक ही बात होती है, कोई ज़रूरी नहीं है। आपके नोट्स जो हैं वो एज इट इज़ आप पढ़ जाओ तो आपकी JEE मेंस भी कंप्लीट हो गई और JEE मेंस के साथ साथ बोर्ड भी कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, फिजिक्स में भी क्या होता है, JEE मेंस भी कंप्लीट हो गई और आपका बोर्ड भी कंप्लीट हो गया। जो सर ने पढ़ाए नोट्स उनका रिवीजन प्लान कर लो। केमिस्ट्री की एनसीईआरटी में यहाँ करा दूंगा तो JEE मेंस भी कंप्लीट हो जाएगी और बोर्ड भी कंप्लीट हो जाएगी। तो कहीं पर भी बोर्ड को लेकर के आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि मैंने एक लाइव सेशन में यहाँ पर आपको बताया था कि हम लोग यहाँ पर क्या लेने लेके आने वाले, मैं फिर से बता देता हूँ क्योंकि बहुत जल्दी अब अगला सवाल पता है क्या आने वाला है। सर आप है ना हर बार ये बोलते तो एनसीईआरटी सीरीज आएगी, लेकिन कब आएगी ये बताओ। तो अब आएगी, आज आपके माध्यम से अभी मैं अनाउंस करूंगा थोड़ी देर बाद कि कब आने वाली, क्योंकि प्लानिंग कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है, तो एनसीईआरटी जो है उसको हम यहाँ पर पूरा कराएंगे। तो अगर आपकी एनसीईआरटी यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है तो उसके साथ हमारा फ़ायदा क्या होगा कि आप पीवाईक्यूज भी कर सकते हैं, आप एनसीईआरटी एग्जाम्पलर भी कर सकते हैं।
आप एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के बाद दूसरा क्या कर सकते हैं बताओ, बोर्ड के पीवाईक्यूज भी कर सकते हैं, और मैं आपको बोर्ड के भी क्वेश्चंस यहाँ पर प्रैक्टिस कराएंगे। तो बोर्ड के क्वेश्चंस आपके हो गए, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर होगी, पीवाईक्यूज हो गए, और एनसीईआरटी पूरी लाइन बाय लाइन याद होगी। यार अब बताओ आप, आपका बोर्ड का टेंशन मैंने खत्म कर दिया, प्लस आपके लिए किसका टेंशन खत्म कर दिया बताओ, बोर्ड का टेंशन प्लस आईआईटी का टेंशन प्लस JEE मेंस का टेंशन, क्योंकि आपको पता आएगा तो इसी में से आएगा, तो इसी में से। तो ये एक रोड मैप हम दो महीने तक रहेंगे, हम साथ रहेंगे, कनेक्टेड रहेंगे, सीरीज के साथ हम आगे बढ़ेंगे, प्रैक्टिस हम आपको कराएंगे बोर्ड की, आपको पेपर्स दिया जाएगा, आपकी टेस्ट सीरीज हम बना के देंगे बोर्ड की, तो पूरा रोड मैप आपका कंप्लीट होगा। तो जितने भी बच्चे, चाहे वो नीट के हों चाहे आईआईटी के हों, जो भी सीबीएसई बोर्ड दे रहे हैं, हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस चैनल पे। मैं अनुरोध करूंगा कि मेरे इस वीडियो को आप बहुत ज़्यादा फैलाएं, ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि most awaited JEE main series अब आने वाली है। ठीक है, तो आई होप आपको ये जो है वो लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, सेशन अच्छा लगा होगा, और आप मेरी मदद करेंगे तो मेरी मदद करने से आप अपने सारे दोस्तों की भी मदद करेंगे। ठीक है।